Hello everyone, welcome to my channel. आज की हमारी रेसिपी है nariyal ke laddo. तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत सॉफ्ट बनते हैं, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छी रेसिपी है और बहुत जल्दी बन जाएगी, पंद्रह बीस मिनट में बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं जाता है, तो आप ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए, मैंने एक कढ़ाई ली थी, एक कढ़ाई ले ली थी, उसमें मैंने दो चम्मच के करीब कुछ घी डाला था। ये देखिए, घी की रेसिपी भी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप जाके देख सकते हो। तो देसी घी लिया था मैंने दो चम्मच। वो हल्का सा गर्म हो जाए उसके बाद हम नारियल डालेंगे, नारियल का बुरादा। नारियल के बुरादे की भी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप जाके देख लेना। तो ये देखिए, वो मैंने डेढ़ कप के करीब डाला था। आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, कम या ज़्यादा। अगर और ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा ले लेना। ये देखिए, मैंने कुछ डेढ़ कप ही लिया था और इसको हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा भूनना नहीं है। अगर ज़्यादा भून लोगे तो लड्डू का कलर चेंज हो जाएगा। हमको वाइट कलर के ही लड्डू चाहिए, इसीलिए हम ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हल्का सा ही भूनेंगे घी में। और घी भी ज़्यादा मत डालना, दो ही चम्मच डालना है। और ये देखिए, दो तीन मिनट के लिए ही भूनना है, ज़्यादा मत भूनना। और इसमें हम बाकी की चीज़ें डालेंगे। शक्कर आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिएगा। मैंने दो कप लिया था तो मैंने उसमें एक ही कप शक्कर डाली थी और पीस के लेनी है हमको शक्कर, इतनी काफ़ी है इसके लिए। अगर आप ज़्यादा लोगे तो उस हिसाब से आप ज़्यादा शक्कर ले लेना। और ये मैंने एक कप दूध डाला था। दो कप में, दो कप नारियल के बुरादे में मैंने एक कप ही दूध डाला था। तो आप उस हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हो। अगर आपने बुरादा ज़्यादा लिया तो आपको ज़्यादा दूध लगेगा। ये देखिए, दूध में अच्छे से मिक्स कर लेना है हमको ये बुरादा। अच्छे से स्लो फ्लेम पे ही करना, फास्ट पे मत करना, नहीं तो जल जाएगा नीचे से। और अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद मैं इसमें शक्कर डाल दूँगी पिसी हुई। ये देखिए, मैंने पीस के ले ली थी और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसको सुखा लेना है अच्छे से, क्योंकि हमने शक्कर डाली है तो थोड़ा ये लिक्विडली लिक्विड हो जाएगा इसका। तो अच्छे से इसको मिला ले, लेंगे पहले, यानी कि शक्कर को पिघलने तक पकाएंगे। ये देखिए, अच्छे से पक जाए, पूरा सूखा हो जाए तो हमारे लड्डू रेडी हो गए हैं। और इलायची आधा चम्मच मैंने कुछ डाली थी, आपको कम या ज़्यादा डाल सकते हो या नहीं भी डाल सकते हो। मैंने बहुत थोड़ी सी डाली थी इलायची इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद अच्छे से एक बार मिला लेंगे। ये देखिए, मैंने बहुत कम डाली थी। इलायची डालने के बाद मिला लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे पाँच सात मिनट। जब ये ठंडा हो जाए तो हम लड्डू तैयार कर लेंगे। और एक हाथ से मैंने देखो आपको बताया, एक हाथ से भी रेडी हो जाएंगे, इतने सॉफ्ट बने हैं। तो आप भी बनाइए, फटाफट बन जाते हैं, कुछ टाइम नहीं जाएगा और रख के खा सकते हैं इसको। ऐसे ही मैंने पूरे रेडी कर लिए थे। और ऊपर से कुछ ड्राई फ्रूट आपको लगाना हो तो लगा सकते हो। मैंने चारोली लगाई थी और ऊपर से नारियल का बुरादा सूखा वाला जो रहता है वो लगाया था मैंने। ये देखिए, वो थोड़ा सा रख लिया था, वो लगाया है ऊपर से नारियल का बुरादा सूखा वाला। ये देखिए कितने टेस्टी और यम्मी लग रहे हैं। और ये चारोली मैंने लगाई थी। आप बादाम, काजू या जो आपको चाहिए वो लगा सकते हो। ये देखिए कितने टेस्टी लग रहे हैं। ये देखिए रेडी हो चुके हैं। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching, keep supporting.